नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। देखिए, पिछली वीडियो में हमने सभी प्रकार के जो Delhipolice पर्सनल को जो भी लोन्स मिलते हैं, जो लोन की प्रक्रिया समझाई और कितने कितने के किस तरह से मिलते हैं, पूरी प्रोसेस हमने समझाई। उससे पहले हम सभी प्रकार की छुट्टियों पर बात कर चुके हैं। आज की जो हमारी वीडियो है वो है दोस्त सभी प्रकार के अलाउंस के ऊपर, कौन कौन से अलाउंस Delhipolice के जो एक कर्मचारी को मिलते हैं, ठीक है, सभी अलाउंस के बारे में हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले देखते हैं, सबसे पहले एक अलाउंस मिलता है इसमें जो है हाउस रेंट अलाउंस, जिसे एच आर ए बोलते हैं। क्या बोलते हैं जिसे? जिसे बोलते हैं एच आर ए। देखो, एच आर ए जो है वो आपकी बेसिक पे का 24% होता है, बेसिक पे का 24% होता है। लेकिन एक चीज और लिख दी गई है इसमें कि मिनिमम 5400 से कम नहीं हो सकता किसी भी के लिए, 5400 से कम नहीं होगा। और क्या है, 24% ऑफ आपकी बेसिक पे के बराबर होगा, ठीक है भाई। देखो, सबसे पहले एच आर ए देख लिया, उसके बाद देखते हैं एक है हमारा ट्रांसपोर्ट अलाउंस, जिसे टी ए बोलते हैं, ठीक है। जैसे कि हम ट्रेनिंग पास करके आते हैं, ट्रेनिंग पास करके आते हैं, ट्रेनिंग पास आउट होते हैं, उसके तुरंत बाद आपकी सैलरी में ये वाला अलाउंस जुड़ जाता है। आपका जो 24% जो एच आर ए है वो तो आपका देखिए इकट्ठा मिलता है, ट्रेनिंग पीरियड का इकट्ठा मिलता है, और ये आपको जब मिलना स्टार्ट होगा जब आपकी क्या है ट्रेनिंग पर के बाद जो आप एच आर ए बनवा के लगवा दोगे, डिपार्टमेंट में दे दोगे, ठीक है। लेकिन ये टी ए जो है ऑटोमेटिक ही आपका जुड़ जाता है, जो आप पास आउट होते हो उसके अगले सैलरी से ही आने लगता है, ठीक है, ठीक है भाई, paid as per pay level, ठीक है, टीए हो गया है। उसके बाद हो गया राशन मनी। राशन मनी का क्या होता है, देखो राशन मनी आपको मिलती है एक सौ सत्रह दशमलव दो नौ रुपए पर डे, मतलब एक सौ, एक सौ साढ़े सत्रह के आसपास मान सकते हो, एक सौ सत्रह रुपए मान सकते हो, एक सौ सत्रह दशमलव दो नौ रुपए पर डे के हिसाब से आपको राशन मनी मिलती है, ठीक है। अच्छा, ये paid for the rank of constable to inspector बराबर होती है, ठीक है भाई। अच्छा, उसके बाद होती है बोनस। बोनस कितना होता है आपका, उनहत्तर सौ आठ रुपए होता है per annum to non GOs, मतलब एमटीएस टू इंस्पेक्टर रैंक, ठीक है, जीओज मतलब नॉन गजेटेड ऑफिसर, ठीक है, एसीपी साहब से हमारा गजेटेड ऑफिसर स्टार्ट होते हैं, ठीक है। जब आपकी दिवाली होती है, दिवाली होती है उस पर आपका ये बोनस आता है उनहत्तर सौ आठ रुपए, ठीक है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट सारी है, सभी का समान होता है। उसके बाद है एक्स्ट्रा पे, आपको एक्स्ट्रा पे जो है, एक्स्ट्रा पे मिलती है आपका बेसिक पे है और उसका डीए मिला के, आपकी बेसिक पे जितनी है और उसका डीए मिला के आपको क्या मिलती है, आपकी एक्स्ट्रा पे मिलती है। Constable to inspector is eligible for compensatory pay once in a year, ठीक है, साल में एक बार आपको, मतलब आपको पता है वो तो आपकी प्रत्येक स्टेट में भी होती है, स्टेट पुलिस में भी होती है। मैं पहले स्टेट पुलिस में था, उसमें भी हमें मिलती थी। डिपार्टमेंट को, पुलिस डिपार्टमेंट को क्या तेरह महीने की सैलरी मिलती है, क्योंकि आपके जो सरकारी छुट्टियों वाले दिन भी ये लोग काम करते हैं, संडे सैटरडे वाले दिन भी काम करते हैं, तो उन्हें इसलिए एक सैलरी एक्स्ट्रा मिलती है। उसके बाद है बारह परसेंट ट्रेनिंग अलाउंस, बारह परसेंट ट्रेनिंग, ट्रेनिंग अलाउंस, ठीक है, training allowance of the basic pay to all faculty member Other than permanent faculty member posted at PT और पीटीसी और पीटीएस मतलब जो भी स्टाफ पीटीसी और पीटीएस में जो तैनात होता है, उसे 12 परसेंट का एक्स्ट्रा ट्रेनिंग अलाउंस मिलता है। ठीक है भाई? अच्छा अगला है यूनिफॉर्म अलाउंस। यूनिफॉर्म अलाउंस देखिए, ये आपको क्या है? देखिए, हम कांस्टेबल कांस्टेबल को मिलता है आपके दस हज़ार रुपए। सबसे नीचे देखते हैं एमटीएस को मिलते हैं पाँच हज़ार रुपए, कांस्टेबल को मिलते हैं दस हज़ार रुपए, कांस्टेबल टू इंस्पेक्टर दस हज़ार रुपए, दानिप्स ऑफिसर को मिलते हैं पंद्रह हज़ार रुपए और आईपीएस को मिलते हैं आपके बीस हज़ार रुपए। ठीक है, आपका ये हो गया आपका वर्दी भत्ता। ठीक है, कितने सारे देखिए, वर्दी भत्ता हो गया, ट्रेनिंग अलाउंस हो गया, एक्स्ट्रा पे है, बोनस है, राशन मनी है, ट्रांसपोर्ट अलाउंस है और आपका एचआरए है। ये सारे आपको भत्ते मिलते हैं। ठीक है, ये सारे आपको अलाउंसेस मिलते हैं। ठीक है भाई, अब भी यदि आपका कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।